स्वागत है आप सबों का rights of the rape victim series में। ये जो सीरीज है rape victim के सिक्स इंपॉर्टेंट राइट्स के बारे में है। पहले तीन राइट के बारे में मैंने अपनी पहली वीडियो में बता रखा है। आज इस वीडियो में rape victim के नेक्स्ट टू इंपॉर्टेंट राइट्स के बारे में बताऊंगा, जो कि है ये rape victim का फोर्थ राइट है right to harassment free investigation. जब पुलिस में एफआईआर लिखाई जाती है कई तरह से हैरेसमेंट फील होता है, लेकिन रेप सर्वाइवर्स के लिए फ्री हैरेसमेंट फ्री investigation. एक वुमन पुलिस ऑफिसर्स आपके घर आएगी आपका बयान लिखने के लिए, आपसे टाइम फिक्स करके आएगी और आप घर पर नहीं चाहते हैं, जो स्थान पर चाहते हैं आपके कन्वीनियंट है वहाँ आएगी, और जो एटमॉस्फेयर होगा जिस, जिसमें वो फ्रेंडली होना चाहिए आपके पेरेंट्स के प्रेजेंस में, फ्रेंड्स के, वेल विशर, एनजीओ, वकील, जो आप जिसकी प्रेजेंस चाहते हैं उसमें होगा। और स्टेटमेंट जो आपका रिकॉर्ड होगा वो एक मजिस्ट्रेट 164 ऑफ सीआरपीसी के तहत होगा। वो कोर्ट में आपको पुलिस ऑफिसर ले जाएगी और कोर्ट में, ओपन कोर्ट में आपके बयान नोट नहीं होंगे। ये मजिस्ट्रेट, लेडी मजिस्ट्रेट अपने चैम्बर में ले जाकर बहुत फ्रेंडली तरीके से आपका स्टेटमेंट लिखा जाएगा। पर्पस ये है कि पुलिस आपके बयान को तोड़ मरोड़ करना लिखे, जैसा आप चाहते हैं वो लिखें, और ये कोरोबरेटिव एविडेंस होगा। और अगर rape victim मेंटली या फिजिकली डिसेबल हो गया है और मुंह से नहीं बोल पा रहे हैं, साइन हाथ के इशारों से बताना चाहते हैं, तो इसके लिए एनालाइजर, एजुकेटर, सोशल इंटरप्रिटर वहाँ प्रेजेंस होंगे और उसकी वीडियोग्राफी होगी और उसका जो मीनिंग है वो जो बताया जाएगा वो स्टेटमेंट में लिखा जाएगा। इसका फ़ायदा ये है कि जो बयान है वो TRIAL के समय जब कोर्ट में मुकदमा चलता है तो कटघरे में आकर दोबारा बताने की ज़रूरत नहीं है। 164 बयान जो आपने लिखाया है वही आपका एग्जामिनेशन इन चीफ मान लिया जाएगा और इस ढंग से वुमन जो राइट प्राइवेसी की है वो भी मेंटेन रहेगी और हैसल फ्री होगा। फिफ्थ rape victim का राइट है right to trial with dignity, speed and full protection. Section 26 A CrPC में ये कहा गया है कि जो इसकी TRIAL होगी कोर्ट की वो एक लेडी जज करेगी एज फार एज प्रैक्टिकेबल। अब supreme court ने भी कहा है कि जहां जेंट्स लोग कोर्ट में बैठे हैं, जेंट्स मजिस्ट्रेट या जेंट्स जजेस, उनकी जगह पर कोशिश हो लेडी जज बैठे, और आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछा जाएगा जैसे कैरेक्टर एसेसिनेशन हो, कोई आपकी सेक्स हिस्ट्री नहीं पूछी जाएगी। सेक्स हिस्ट्री अगर आपके किसी के आपकी हिस्ट्री भी रही हो, it doesn't entitle somebody to rape you. इसलिए सेक्शन 53 ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट में इंट्रोड्यूस हुआ है कि कोई भी question pertaining to previous sex history irrelevant है। पहले फिल्मों में था जब पूछा जाता था वकील आपसे ऐसे हाथ उठा के कि आपके साथ क्या था। अब आपके साथ कोर्ट में भी जो सीटिंग प्लेस है और वो कैमरा प्रोसीडिंग्स है। सेक्शन 327 2 सीआरपीसी में कोर्ट की प्रोसीडिंग्स ओपन होने की बात हुई है, लेकिन रेप केसेस में कैमरा में होने की बात की गई है। और एनी पर्टिकुलर पर्सन कोई एसेस करना चाहता है इस प्रोसीडिंग को, उसे एक एप्लीकेशन लेके जज से परमिशन लेनी पड़ेगी और तभी उसको मिलेगी, और आपको सुना भी जाएगा कि उसे परमिशन दिया जाए या नहीं दिया जाए। Three three twenty seven sub clause three में जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स है वो पब्लिश नहीं की जा सकती है, ये प्राइवेट रहेगी ताकि आपका नाम जो है किसी को मालूम नहीं हो। आपकी जो प्रोसीडिंग होगी वर्षों वर्ष नहीं चले, speedy ट्रायल होने का नियम बना दिया गया है। पुलिस की investigation सेक्शन 173 ब्रैकेट में 1A, इसके सिर्फ दो महीने का समय पुलिस वालों को दिया गया है कि अपनी investigation पूरी करके रिपोर्ट फाइल करें, और कोर्ट को भी सिर्फ दो महीने का समय दिया गया है कि अपना केस जो है उसकी कार्रवाई पूरी करें। सेक्शन 309(1 में ये कहा गया है कि sufficient numbers of special court बनाए जाएं और इस्टेब्लिश किए गए हैं exclusively for the rape cases. Section 230 CrPC में ट्रायल प्रोग्राम बनाने का व्यवस्था की गई है। Rape victim इसमें सेक्शन का हवाला देते हुए आप कोर्ट से कह सकते हैं फर्स्ट डे से आखिर तक के जो कोर्ट का प्रोग्राम है दो महीने में कैसे ख़त्म होगा उसको चेकआउट कर लिया जाए। और केस लॉ है इसके ऊपर supreme court का, state of Kerala versus Rasheed AIR 2019 Supreme Court page number 721। आपके जो protection है, आपको कोई धमका नहीं सकता, आपके विटनेस को नहीं धमका सकता, इसके लिए फुल protection इंश्योर किया गया है। पुलिस ऑफिसर्स आपको आपके घर से कोर्ट ले जाएंगे और कोर्ट से आपको घर छोड़ेंगे। और अगर आपको जो कोर्ट में मुजरिम से जिसका एक्यूज है आमना सामना ना हो, इसके लिए स्पेशल वेटिंग रूम्स कोर्ट में बनाए गए हैं। कोर्ट प्रीमिसेस में आप और आपके विटनेस वहाँ पर जाकर इंतज़ार करेंगे, कोई कन्फ्रंटेशन नहीं होगा दूसरे आमने सामने में। और 273 एक मैंडेटरी है कि जितने भी एविडेंस होते हैं वो एक्यूज के प्रेजेंस में होंगे, लेकिन रेप केसेज में थ्रू इलेक्ट्रॉनिक वीडियो लिंकेज के थ्रू आप करा सकते हैं। 18 ईयर्स हैं तो वो सिर्फ वीडियो दी जाती है, वीडियो उसे एक्यूज को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से सुनाया जाता है और जो अगर सवाल पूछने होंगे तो जज के थ्रू वो सवाल पूछ सकते हैं। बाकी को एक ट्रांसलूसेंट ग्लास के पीछे आके अपने बयान दे सकते हैं। और कोई सवाल ऐसा नहीं फिल्मी की तरह से, उसे अगर मुजरिम के वकील को कोई भी सवाल पूछने हो तो वो अपने सवाल पेपर में लिख के जज साहब को देंगे और जज साहब आपसे पूछेंगे अपने इज्जत के साथ में, जिसका आप जवाब देंगे। Protection विटनेस पे supreme court की रूलिंग है Mahendra Chawla versus Union of India, जो 5 दिसंबर 2018 को आई है। इसमें डिटेल गाइडलाइन दी गई है, जिसमें अगर कोई विटनेस चाहता है कि मैं तो सामने आकर नहीं बोलना चाहता हूँ, मैं अपना नाम नहीं बताना चाहता हूँ, वो अपना एप्लीकेशन लगा सकते हैं, उसको वो दूसरे नाम से वहाँ पर रिकॉर्ड होगी, उसकी आइडेंटिटी दूसरी दी जाएगी और ओरिजिनल आइडेंटिटी जो है वो छिपा ली जाएगी। अगर घर पे कोई ज़्यादा थ्रेट है तो सिक्योरिटी डिवाइसेस पुलिस अपने खर्चे पर इंस्टॉल कराएगी, और अगर थ्रेट जो है कंटिन्यूअस है तो आपको और आपके विटनेस को रीलोकेट किया जाएगा। इसलिए कोई घबराने की बात नहीं है। Full trial with dignity, speed and full protection के साथ आपकी होगी। Rights of rape victim series part four जो आखिरी है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट राइट मैं आपको अवेयर करने जा रहा हूं, वो right to have compensation. Case जीतने पर तो पैसा मिलेगा ही मिलेगा, और मज़ेदार की बात है अगर आप केस हार जाएं तो भी आप compensation स्टेट से कैसे ले सकते हैं वो जान पाएंगे इस वीडियो को सुन के। अगर आपको इंटरिम पैसे की ज़रूरत है, पैसे की सख्त ज़रूरत है, पहले फैसला बाद में आएगा, तब भी आप पैसा कैसे ले सकते हैं ये बताऊंगा complete provisions of law and rulings के साथ। ये वीडियो छूटनी नहीं चाहिए। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सब्सक्राइब करें, बेल बटन को हिट करें और इसे वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें। आप अपना भी दायित्व करके समाज को अवेयर कराएं। और आपने वीडियो बहुत ध्यान से सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।